नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Gaurav Dhawan. दोस्तों स्वागत है आपका मेरे channel English with Gaurav Dhawan पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट मेन डिफरेंस जो है Past Indefinite और Past Perfect के बीच में, क्योंकि बहुत लोगों को इन दोनों टेंसेस में प्रॉब्लम है। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन। दोस्तों अगर ये जो सेंटेंस आपके सामने लिखा हुआ है, क्या तुम चार बजे मंदिर पहुंच गए थे? दोस्तों अगर इस सेंटेंस की इंग्लिश बनानी हो और क्या तुम मंदिर पहुंच गए थे, अगर इस सेंटेंस की इंग्लिश बनानी हो तो इसकी इंग्लिश एक आम स्टूडेंट यूं बनाएगा, क्या तुम मंदिर पहुंच गए थे, यानी क्या तुम चार बजे तक मंदिर पहुंच गए थे। या तो ये तरीका अपनाएंगे लोग या ये तरीका अपनाएंगे। और 90% की अगर मैं बात करूं, 90% लोग इस तरीके को अपनाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि पहुंच गए थे चार बजे तक, तो उन्हें लगता है कि शायद बात पास्ट परफेक्ट की है, क्योंकि यहाँ पे इसीलिए मैंने पीपी लिखा है, पास्ट परफेक्ट। और क्या तुम मंदिर गए थे, इसके लिए एक जनरल जो है तरीका यही है और ये बिल्कुल सही भी है, यानी ये Past Indefinite में सेंटेंस लिखा गया है और बिल्कुल सही है। अब ऊपर वाले दोनों सेंटेंसेस में से सही कौन सा है? 90% लोग ये बनाते हैं और बहुत कम लोग ये बनाते हैं। तो डेफिनेटली गाइस ये जो तरीका है जिसको मैंने आपको थंबनेल में भी दिखा रखा है कि 90% लोग ये वाला तरीका अपनाते हैं, लेकिन ये तरीका गलत है। अब क्या कारण है इस चीज़ के पीछे, देखिए। तो ये बात अभी हम यहाँ क्लियर कट दिखा रहे हैं कि क्या तुम चार बजे तक मंदिर पहुंच गए थे, इस चीज़ के लिए अगर आप हैड यू रीच टेम्पल से सेंटेंस बनाओगे, पास्ट परफेक्ट में बनाओगे, तो ये सेंटेंस गलत है। Did you reach the temple by four o'clock, यानी अगर ये सेंटेंस Past Indefinite में बनेगा तो ही करेक्ट है। देखिए दोस्तों, अब इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि फिर पास्ट परफेक्ट कब सही होता है, इससे पहले आप ये सेंटेंसेस देखिए। क्या तुम मंदिर पहुंच गए थे जब मैंने फोन किया था? अब ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, had you reach temple when I called you. क्या तुम टाइम पर स्टेशन पहुंच गए थे? अब ये सेंटेंस Past Indefinite में है, पी आई लिखा है। Did you reach station on time, थोड़ा थोड़ा फर्क अभी आपको नजर आना शुरू हो जाएगा। क्या तुम स्टेशन पहुंच गए थे जब मैंने फोन किया था?
तो गाइज अब यहाँ आप देख रहे हो ये भी सेंटेंस सही है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये हालांकि Past Indefinite में है, ये करेक्ट है। अब जो मेन बात है जिससे ये डिफरेंस क्लियर होगा ये है ये चीज कि आखिर Past Perfect आता कब है, सेंटेंस आखिर Past Perfect में बनता कब है, ये कब बन सकता है। देखिए Past Perfect के साथ Past Indefinite का आना कंपलसरी है, Past Perfect अकेला नहीं आ सकता। तो Past Perfect के साथ Past Indefinite का आना कंपलसरी है, Past Perfect कभी अकेला नहीं आ सकता। इसी वजह से जब आपने सेंटेंस देखा had you reach temple by four o'clock, ये Past Perfect में था और इसी वजह से ये गलत हो गया। लेकिन जब अपने ऐसा सेंटेंस बोला क्या तुम मंदिर पहुंच गए थे जब मैंने फोन किया, अब देखिए had you reach temple when I called you, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। इसके अंदर ये जो इतना पार्ट आपको दिखाई दे रहा है येलो कलर में, ये Past Perfect में है, और ये जो इतना पार्ट आपको दिखाई दे रहा है व्हाइट वाला, ये Past Indefinite में है। ये सेंटेंस बिल्कुल सही है क्योंकि इस सेंटेंस के अंदर जो है आपको Past Indefinite भी दिखाई दे रहा है Past Perfect के साथ। मैं आपको एक स्लाइड द्वारा पीछे ले जाके वो भी दिखा देता हूँ जो हमने पिछली स्लाइड में आपको दिखाया था। Had you reach temple when I called you, इसके अंदर भी दोस्तों देख लो had you reach temple perfect में है और ये इंडेफिनिट में है। और क्या तुम मंदिर पहुंच गए थे, तो यहाँ पे भी देख लो हैड you reached station, ये भी Past Perfect में ही है। सो गाइज एक इंपॉर्टेंट बात यही है कि पास्ट पास्ट परफेक्ट कभी अकेला नहीं आ सकता। बात करें Past Indefinite की, तो पास्ट में किसी निश्चित समय पर अगर कोई क्रिया हुई तो अगर आप उससे रिलेटेड कोई बात करना चाहते हैं तब हमेशा बात Past Indefinite में ही आएगी। वो पास्ट इंसिडेंट हो, जर्नी हो, रूटीन हो, कोई बात हो, वो चीज़ जो है वो Past Indefinite में ही आती है और Past Indefinite अकेला आ सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। So did you reach temple by four o'clock, ये Past Indefinite में ही है क्योंकि यहाँ पे आप बता रहे हो कि एग्जैक्टली चार बजे, क्या तुम आप पूछना चाह रहे हो कि क्या चार बजे स्टेशन पहुंच गए थे, तो पास्ट के अंदर चार बजे पे आप कुछ पूछ रहे हो, ठीक है जी। तो क्या तुम स्टेशन पहुंच गए थे, इसके अंदर आप बिना बिना टाइम के बात कर रहे हो कि क्या तुम टाइम पर स्टेशन पहुंच गए थे, तो पता लग रहा है बात पास्ट की है। इसी वजह से हमने बोला कि did you reach station on time. So इसी तरीके से गाइज ये चीज़ें हैं मैनेज होती हैं। अब अगर आपके मन में एक छोटा सा डाउट ये है, जैसा कि अभी मैंने आपको ये जो सेंटेंस बताया था इसके अंदर ये दोनों चीज़ें आ रही हैं, Past Perfect भी आ रहा है, Past Indefinite भी आ रहा है, तो मैं बता दूं कि अगर पास्ट के किसी टाइम में दो एक्शन कंप्लीट हुए हों, जैसे दो काम यहाँ कंप्लीट होते दिखाई दे रहे हैं, टेम्पल पहुंचना और फ़ोन करना, तो ये दोनों काम पास्ट में ही हुए। तो पहले क्या हुआ, पहले डेफिनेटली मंदिर पहुंचना हुआ है, इसी वजह से ये Past Perfect में आएगा। बाद में हुआ फ़ोन करना, तो ये आएगा Past Indefinite में।
सो गाइज, अगर आप अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम पर मेरा एड्रेस है और ये फेसबुक पे मेरा एड्रेस है, आप मुझसे जुड़ सकते हैं। सो गाइज, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, अगर आपका कोई डाउट दूर हुआ है तो आप लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, bye bye, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।